आत्मा बनकर बैठें अपने मस्तक सिंगासन पर बाबा ने आकर हामे सार्व शक्ति संपन्द बनाया है भगवान जब इस धरह पर आते हैं तो अपनी महान आत्माओं को अपने जैसा बना देते हैं ताकि स्रश्टी के सारे से इसकारिये उना आत्माओं के द्वारा संपन्द होते रहें क्योंकि एक समय ऐसा आता है जब निराकार भगवान को सभी लोग भूल जाते हैं और अपने इस देव देवियों की ओर देखते हैं तो हमें सर्व शक्तिवान से रोज बहुत समय सारी शक्तियां लेनी हैं हम उसे कनेक्ट होते हैं उसके स्वरूप परवुद्धी को स्थिर करते हैं तो उनकी शक्तियां हम में समाने लगती हैं इसको ही राजियों कहते हैं और जो जितना इसका अभ्यास करते हैं उनको उतना ही जाद शक्तियां मिलती रहती हैं रंतु इसके लिए आवश्यक होता है स्वयम को मास्टर सर्व सक्तिवान के स्वामान में रखना व्यार्थ को बिलकुल एवाइड करना और किसी तरफ हमारी बुद्धी का आकर्शन न रहे तब एक से हमें सब कुछ प्राप्थ होता रहेगा तो इसका अभ्यास सवेरे भी स्याम को भी हमें करते रहना है और साथ में बाबा का एक और बहुत सुन्दर महवाक्य है यदि तुम ये याद रखो कि सार्व शक्तिवान मेरे साथ है तो उसकी सारी सक्तियां तुम में समाती रहेंगी बहुत बड़ी चीज हो जाएगी और ये याद रखना बहुत सहज है केवल हमें धुन लगाने की ज़ुरत है हम दरता पूर्वक ये सब अभ्यास करते रहें तो सारी सक्तियां आ जाएगी बहुत बड़ी सक्ति आएगी प्योरिटी की सक्ति हमारे निर्मल स्ने में भी बहुत बड़ी शक्ति भर जाएगी हमारा ज्यान भी शक्ति साली होता जाएगा बहुत बड़ी चीज हैं ये केवल वाट शक्तियां ही नहीं ये सब और भी कई शक्तियां हमारी सुब भावनाओं में भी बहुत शक्ति भर जाएगी तो हमें ये इसमर्ती भी रखनी है कि मैं मास्टर सर्व सक्तिवान हूँ इससे हमारी सारी सक्तियां जागरी तवस्था में रहेंगी और साथ-साथ एक-एक सक्ति के बारे में भी हमें चिंतन करना है और उन्हें स्विकार करते रहना है जैसे सहन सक्ति है तो मैं सहन सक्ति से संपन्न हूँ संकल्प दे अपने को मैं हर परिस्थिती, सर्दी, गर्मी, मान, अप्मान, किसी के कड़वे वचन, बिमारियां सब को सहन कर सकता हूँ, सहन कर सकती हूँ रोज सवेरे अपने को ये संकल्प दे तो हमारी शक्तियां एक्टिव हो जाएंगे सामना करने की शक्ति कुछ भी आजाए जीवन में किसी की मृत्यू हो जाए कोई परिष्थिती आजाए धन चला जाए ऐसा लगे सब कुछ चला गया इन सब को भी सामना करने की शक्ति मेरे अंदर है क्योंकि सब कुछ चला गया अत्पन तो भगवान तो मेरा है वो तो जाएगा नहीं वो तो मेरा साती है ऐसे ही समाने की शक्ति या निर्ने सक्ति या परक्षक्ति या जब आपका मन बहुत भटक रहा हो विस्तार को संकीन करने की शक्ति ये भी बहुत इंपोर्टेंट शक्ति है कितना भी विस्तार हो रहा हो सेकिन में हमें सरीरी हो जाएं ये है विस्तार को संकीन करने की शक्ति बहुत काम की है यानि तुरंत अपने को एकागर कर दें तो हम अपने कोई स्मर्थी दिलाएंगे कि हमारे अंदर ये शक्तियां हैं तो प्रेक्टिकल में पाएंगे कि हम बहुत सक्ति साली हैं और आगे चल कर तो हमारी सक्तियों की परिक्षा होगी क्योंकि संसार में धरातल पर भैका माहूल बहुत बढ़ जाएगा हम 27 साली आत्मा निर्भे रहेंगी और दूसरों को भी अभैदान देंगे यानि निर्भे बनाएंगे तो बहुत बड़ी सेवा हमें करनी हैं इसलिए अपनी सक्तियों को वेश नहीं करना है व्यर्थ संकल्पों में पर चिन्तन में नहीं तो जितनी सक्ति जमा करेंगे वो नस्त होते रहेंगे तो सभी सक्तियों से संपन बने ये दर्ड संकल्ब कर ले ओम से अंदे